850 ईस्वी पूर्व से लेकर ज्ञात काल तक भारत में उत्खनन के द्वारा आज जो भी साक्ष्य मिले हैं, वे भारतीय समाज में अमीर वर्ग और गरीब वर्ग को तरलता से परिभाषित करने वाले साक्ष्य हैं। तरल यानी कोई भी समूह, कोई भी परिवार या कोई भी वंश अपने कुशल नीति की वजह से गरीबी की अवस्था को छोड़कर अमीरी की अवस्था में पहुँच जाता था। यहाँ तक कि गरीब व्यक्ति भी अपनी बुद्धि कौशल से सम्राट भी बन सकता था और दूसरी तरफ़ कोई भी अमीर परिवार, समूह या वंश अपनी अकुशल नीति की वजह से अमीरी से गरीबी के दलदल में आ सकता था। इस प्रकार के काफ़ी साक्ष्य सहित उदाहरण भारतीय पुरातात्विक इतिहास में देखने को मिलते हैं। इनमें से अनेक सम्राटों के नाम तो इतिहास के पन्नों में दर्ज भी हैं, जिन सम्राटों के अनुयायी आज सदियों से गरीबी का दंश झेल रहे हैं। उन सभी सम्राटों के पूर्वज अपनी कुशल नीति के कारण उस समय में समाज और देश का नेतृत्व किया था, लेकिन उनके बाद उनकी आने वाली पीढ़ी अपनी अकुशल नीति की वजह से सत्ता से दूर होते हुए अपने परिवार को गरीबी के अंधकार में जीते हुए कहीं गुम भी हो गए। हर्यक वंश के सम्राट बिंबिसार अपनी कुशल नीति की वजह से सम्राट बने, लेकिन आगे उनकी पीढ़ी कहाँ और किस अवस्था में है, ये आज कोई नहीं जानता। इसी प्रकार सम्राट बिंबिसार के बाद नागवंश, नंदवंश, मौर्य वंश, सातवाहन वंश, शुंग वंश, कण्व वंश, शक वंश, पल्लव वंश, कुषाण वंश, गुप्त वंश, वर्धन वंश और पाल वंश के लोग, ये सभी वंश अपने अपने काल और समय में अपनी अपनी कुशल नीति की वजह से सम्राट बनकर सत्ता के शीर्ष पर रहते हुए देश के सभी संसाधनों को अधिनायक रहे। लेकिन बाद के काल में इनके वंशज अपनी अकुशल नीति की वजह से सत्ता से दूर होते हुए संसाधन विहीन होकर आम लोगों के साथ ज़िंदगी बिताते हुए कहाँ विलुप्त हो गए, ये आज कोई नहीं बता सकता। उसी तरह से देश के कुछ मार्गदाता हैं, चारवाक, मक्खलि गोशाल, निगंठनाथ पुत्र, सारिपुत्र, मोगलायन, आलार कलाम, मिलिंद, नागार्जुन, शीलभद्र, काफ़ी सारे हैं। इन विद्वानों ने ज्ञान का मार्गदर्शन दिया, लेकिन आज उन सभी के वंशज कहाँ हैं, ये कोई नहीं बता सकता। तरल रूप से सामाजिक परिवर्तन का ये सिलसिला 850 ईस्वी से पूर्व से लेकर ज्ञात काल तक सभी वर्गों के लिए चलता रहा, लेकिन इसके बाद के काल में सभी लोगों के लिए ये तरल सामाजिक परिवर्तन वाली स्थिति बंद होने की कगार पर आ गई थी। कारण ये था कि इसके बाद आने वाली भारत की सभ्यता संस्कृति में जबरदस्ती सामाजिक बदलाव देखने को मिलने लगा था।
पहले के तरल वर्गीकरण से बदलने वाली भारतीय सभ्यता संस्कृति ने अब ठोस वर्गीकरण की ओर कदम बढ़ाना शुरू कर दिया था। यानी कि 850 ईस्वी के बाद से पहले वाले गैर वर्णागत समाज का वर्णागत समाज में रूपांतरण होते हुए समाज एक वर्ण के खूंटे में बंधने लगा था। इसका परिणाम ये हुआ कि कोई भी गुणशाली व्यक्ति हो, कोई कितना भी बलशाली व्यक्ति हो, कोई कितना भी बेहतरीन कुशल नीति निर्धारण करने वाला व्यक्ति हो, लेकिन अब वो वर्ग के खूंटे में बंध जाने के कारण कहीं का सम्राट नहीं बन सकता। इसके अब सभी विद्वान पद पर आसीन इन धूर्तों ने एक वर्ण का निर्माण करते हुए एक वर्ग विशेष के लिए विद्वान और एक वर्ग विशेष के लिए सम्राट वाले पद को सुरक्षित कर दिया। जबकि इसके पहले वाली संस्कृति में कोई भी व्यक्ति मार्गदाता, कोई भी व्यक्ति सम्राट, कोई भी व्यक्ति विद्वान बन सकता था। भारत की सम्यक संस्कृति में विद्वान व्यक्तियों के लिए एक गुणवाचक शब्द बमहन मिलता है। वो बमन शब्द भारत के विकास क्रम में विकास करते हुए मौर्य काल में भी सम्राट अशोक के अभिलेख में ब्राह्मण के रूप में मिला है और यही ब्राह्मण गुप्त काल में भाषा के विकास क्रम में आगे बढ़ते हुए ब्राह्मण के रूप में मिला है। मौर्य काल और गुप्त काल में ये ब्राह्मण या ब्राह्मण शब्द शुद्ध रूप से गुणवाचक के रूप में संबोधन होता था। सम्यक संस्कृति से ब्राह्मक संस्कृति, जगत सत्य से जगत मिथ्या के प्रथम जन्मदाता आदि शंकराचार्य और उनके अनुयायियों ने तमाम प्रकार की कर्मकांड बातों को स्थापित करने के लिए उस समय के छोटे बड़े रजवाड़ों या कबीलों प्रमुखों को एक सामंतशील जाति स्वरूप का चूल्हा पहना रखा था। आगे चलकर इस मीठे मीठे सामाजिक परिवर्तन का परिणाम ये हुआ कि 950 ईस्वी के बाद से सामाजिक समाज का सामाजिक ढांचा पूरी तरह से वर्णागत रूप में परिवर्तित होते हुए ठोस आकार ले लिया था। अब इस परिवर्तन का सारा श्रेय उस समय के धूर्त, ठग, भ्रामक, धोखेबाज जैसे लोगों का था, यानी कि इन ब्राह्मणों का। उन सभी ने मिलकर पहले का जो गुणवाचक शब्द विद्वानों के लिए प्रयोग होता था, उस शब्द को इन धूर्तों ने अपनी जाति के नामकरण के लिए उपयोग किया। यानी उस समय के सभी धूर्त, ठग और धोखेबाज लोगों ने उस गुणवाचक शब्द को ब्राह्मण या बामन जो भी था, उसको संस्कारित भाषा संस्कृत में ब्राह्मण करते हुए अपनी जाति के नाम पर कर लिया। उसके बाद उस समय के छोटे बड़े सामंतों को अपनी भ्रम वाली काल्पनिक कहानियों के जाल में फंसाते हुए पहले के गुणवाचक शब्द लाजा पुत्र को संस्कारित करते हुए संस्कृत में राजा का पुत्र यानी राजपुत्र जाति का नामकरण करने लगे। इसका सबसे बड़ा प्रमाण भारत में राजपूत जाति की उत्पत्ति से है, जो उस समय से लेकर अभी तक वर्णागत स्थिति में क्षत्रिय वर्ण का नेतृत्व करती आ रही है।
ये प्रमाणिक इतिहास है कि जातियों का निर्माण और उनका नामकरण उनके तकनीकी पेशागत कौशल के आधार पर हुआ है। जो जो समूह अपने तकनीक का उपयोग करते हुए जो कार्य कर रहा था, आगे उसे उसके उसी तकनीकी नाम शब्द को जाति के बंधन में बाँध दिया गया। भारत की सम्यक संस्कृति में ये तकनीक संबोधन शब्द तरल स्वरूप में था और ब्राह्मक और सामंती संस्कृति बनने के बाद से तकनीकी लोगों को ठोस नामकरण स्वरूप में बांधना शुरू कर दिया गया था। जैसे कि कोई अगर तकनीकी रूप से बागवानी का काम करता है या उसका जानकार है तो उसे माली या फुले कह दिया। अगर कोई तकनीकी रूप से पशुपालन का कार्य जानता है तो उसे अहिर, ग्वाला या गडरिया कह दिया। कोई तकनीकी तौर पर खेती का जानकार था तो उसे कुंबा, कापू, कुटुम्बी, रेड्डी, कुर्मी आदि कह दिया। कोई अगर तकनीकी रूप से कारीगरी का काम जानता है तो उसे लोहार, कुंभकार या चर्मकार कह दिया। कोई अगर तेल निकालने की जानकारी रखता है तो उसे तेली कह दिया। इसी तरह से अन्य सभी जातियों का नामकरण ऐसी तकनीकी कौशल के नाम के आधार पर हुआ था। सामंतवाद के उदय के बाद सबसे पहला गुजर प्रतिहार नाम का पश्चिमी भूभाग पर एक कबीलाई शासक था, जिसको इन ब्राह्मण भाटों ने गिरफ्त में लेकर उसे राजपूत बनाया था। लेकिन उस गुजर कबीला के जो बाकी के लोग हैं, वो आज भी अपनी मूल गुजर जाति के नाम से जाने जाते हैं और वे लोग आज भी खेती या पशुपालन करने वाली जाति से संबोधित होकर अपना जीवन यापन करते हैं। इसके बाद कछवाहों का राजा कछवाहा राजपूत बना, लेकिन कछवाहों की जाति आज भी सैनी, मौरा, कुशवाहा के नाम से पहचान बनाए हुए हैं। आदिवासी समूह का राजा प्रताप धवल था, जो खुद आदिवासी था, लेकिन राजा होने के नाते उसको भी इन ब्राह्मण भाटों ने चने के झाड़ पर चढ़ाते हुए राजपूत बना दिया। गोंड आदिवासियों के गोंड राजा आज चंदेलवंशी राजपूत बनकर गोंडों के जल जंगल और ज़मीन पर भी कब्जा किए हुए हैं। राजा आला उदल विंध्य क्षेत्र के राजा थे, जो बनाफार जाति से थे, लेकिन राजा होने के नाते इन ब्राह्मण भाटों की गिद्ध नज़र उन पर भी पड़ गई थी। तो राजा आला को भी भाटों ने राजपूत बना दिया, लेकिन उनके कबीले वाले आज भी बनाफार जाति में ही हैं। राजा सुहेल देव मराते मसूदी के मुताबिक भरथारू यानी पासी समुदाय से श्रावस्ती के राजा थे, जो इन ब्राह्मण भाटों के भ्रम में फंसकर राजपूत बन गए। राजा गोहिल वंश गहलोत राजपूत बना, अभीर और सिंधिया ऐसे न जाने कितने अमीर कबीलों के सरदारों को इन ब्राह्मण भाटों ने सामंतवादी व्यवस्था में राजपूत बना दिया था। भारतीय ज्ञात इतिहास में मेगस्थनीज के अनुसार समाज का प्रथम वर्ग विद्वान वर्ग होता था, जो कोई भी किसी कबीले या तकनीकी परिवार का सदस्य बनता था। उसी विद्वान व्यक्ति को मेगस्थनीज के अनुसार उस समय बमन कहा जाता था, जिसका वर्णन सम्राट अशोक ने अपने अभिलेख के द्वारा बामन से संबोधित किया है। यही पाली भाषा का बामन शब्द भाषा के विकास क्रम में बामने बना और यही बामन सामंत काल में पाली भाषा को संस्कारित करते हुए संस्कृत में ब्राह्मण में परिवर्तित होकर विद्वान वर्ग का पर्यायवाची बन गया था। उस समय तक ये शब्द गुणवाचक संज्ञा था।
जिसे इन ब्राह्मण बाटों ने जाति संज्ञा दे दी।